इसके अलवा मैं Unacademy पर एक educator भी हो तो मेरे दोरा बनाएंगे सभी code सो कोई देखने के लिए simple सा आपको जाना है Google Play Store पर download करना है Unacademy का learning app और आपको वहाँ पर search करना है मेरा नाम अभिनुसीक इसके बाद आप मेरे दोरा बनाएंगे सभी code सा देख सकते हैं आपके यूपी ट्रवले से एक्जाम ग्राम विकासत करी ग्राम पंचारत करी यूपी पीसे एक्जाम वहाँ प्रीवेस के पेपर यूपी ट्रवले से एक्जाम के लिए जर्नल इस्टेडीस के questions, math, jk, current affair वहाँ अन्य सभी important आपको course मिल जाएंगे यूपी ट्रवले से एक जाम वहाँ अन्य सभी एक जाम से हलो दोस्तोर नमस्कार स्वागात है आप सभी का यहाँ पर आज हम बात करेंगे यूपी पीसे एरो अंसर की को लेकर तो जर्नल हिंदी में जो भी question आपके paper में पूछे गए थे उनके बारे में हम बात करेंगे कौन कौन से topic से question आया थे वो यहाँ पर मैं आपको बताने व यहाँ पर अपनी तरी कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं question number आपका है पहला सुर्योदय होने पर कुहाशा जाता रहा सहीक वाक्य में आपको बदलना होगा और इस question को हमने आपको कराया भी था हमने आपको जब वाक्यों का वर्गी कर topic दिया है तो वहाँ पर इस पूर थार्ड तो कर आगे यहाँ पर है यह पूरा आपका वाक्य यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर क्या है निस्पत 21 आचारी का विचार है तो काफी डीपली पूछा गया है answer number थार्ड यहने की भरत मुनी question number आपका है फोर आपूर क्रिया के लिए जो संगिया अथवा बोलते क्या हैं तुने बोलते हैं पूरा कहते हैं answer number आपका फ़र्श्ट रहेगा right answer question number 5 5 मुह्षे बोले जाने वाले सास्वर वर्णों को क्या कहते हैं तो चार अंसर यह पर पर के हैं इसे बोलते हैं नियरी नुनाशक कहते हैं question number 6 और यहां पर इस question का answer आपका है question number 1 आगे हम बात करेंगे यह पूरा आपका पंक्ति लिखा हुआ है और आपको बताने इसमें कौन सा अलंकार है answer number 1 रहने के slice अलंकार यहां पर होगा question number 8 अरोप वाद किस आचारी का सिधानत है answer answer number 3 इसका रहे का right answer question number 9 निश्चल में किस प्रकार की संद्ध है यहां पर आपका संद्ध रहेगा आगे हम बात करेंगे question number आपका है टेन डंडी किस प्रकार के आचारी है answer number 3 इसका रहने की अलंकार वादी तो यह भी काफी पूछा गया है question number 11 सवा 16 आने सही महाबरे कार्थ का है याने की पूरे तोर पर ठीक होना बात करेंगे यहाऍपर हम अगले question की बारे में question number आपका है question number 12 और यहाँ पर यह पूरा पंक्डिली का वाई इसमें बताना कौनसा अलंकार है तो answer number आपका थाड अजया गारिए इसका right answer ठीक है बात करेंगे अगले कुशन के बारे में और फिर यहां पर पुछा गए आपका अलंकार का कुशन कि सोहत, ओडे, पीटपट, स्याम सलोने का दिया यहां पर यह दूनों जो पुछेंगे कुशन काफी आसान है यहां पर आपका रहेगा यानि कि उत्रपईच्छा अलंकार कुशन नमर आपका है 14 राम चरिद मानस के पुष्प वाटिका प्रसंग में अगर सीता अलंवन है तो राम है यानि कि आश्टर है तो यह थोड़ा तो डीबली पुछा गए यहां पर कुशन नमर आपका है अगला कुशन नमर आपका है 15 यहां पर क्या है यह पूरा कुशन आपका है यानि की पंक्ति लिखी हुई है आपको बताना इसमें कौन सा चंद है तो यहां पर आपका दोहा चंद है तो यह भी कुशन आपका आसान पुछा गया था आगे हम बात करेंगे कौन सा तदबाव सब्द नहीं है चार अंसर आपके लिखे हुए है अंसर नंबर 4 यानि कि सरब कोशन नंबर आपका है 17 ये पूरी पंक्ती यहाँ पर आपकी दी गई है और बताना है काँशन पर कौन सा पर छंद है आंसर नंबर 4 यानि कि वसंथ तीलिका ये भी आपका डीबली पूछा गया है यसकी उपमा दी जाए उसे बोलते हैं के उसे बोलते हैं उपमें है और आपका है 19 इनमी से कौन सा तत पूरू से समा सा नहीं है आंसर नंबर 1 यानिकि परमेश्वर Question number 20 जो पुछा गया है या किसे प्रकार का यहाँ पर ध्वनी है तो चार अंसर आपके यानि कि तालव भी आपका रहेगा Right answer Question number 21 सुद्य वर्तिने वाले सब्द यहाँ आपको बता रहा है तो answer number आपका 1 इसका रहेगा Right answer Question number 22 Question number 22 दुगना और दोहरा किसे प्रकार के विशेशड है Answer number आपका है फर्स्ट यानि कि आवरति वाचक Question number 23 चंद सास्तर में पाद चंद का कौन सा भाग है यानि कि लाश्ट यानि कि चतूर्थ भाग है Question number 24 स्रमाण का संदी विख्षेद यहां पर क्या होगा तो आपके सामने यहां पर चार अंसर लिखे हुए Answer number फर्स्ट इसका रहेगा Right answer Question number 25 दोहरा किस आचारी का सिद्धान्त है तो यह भी कभी आपके डीबली पुछा गया है और इसका Right answer आपका है Question number 26 ब्रहमर का परियावाची नहीं है Question number 27 यहां पर क्या है वह कौन सा मनुस्य है जो महाप्रतापी राजा भोज का नाम ना सुने या ना सुना हो यह किस प्रकार का वाक्य है यानिकि मिस्र वाक्य है और हमने आपका अच्छे से बताया है कि आपका सरल संयुक्त और मिस्र वाक्य होते क्या है Question number 28 जब किसी का वर्णन बड़ा चड़ा करने से उसकी सीमा अख्मा मर्यादा का उलंगन हो तो वहाँ पर कौन सा अलंकर होगा यानिकि आप संयुक्त अलंकर Question number 29 क्या पुछा गया है यहाँ पर कहा कि ओश्थ है, इसपर्स वेंजन, अलब प्राण और अगोश वाण काउन सा है तो हमने बहुत बार आपको बहुत अच्छे से बताया है अपने हर हिंदी के सेट में Answer number 30 है और यहाँ पर यह पंक्तिया दी गई है Answer number 31 की प्रभाव में गाण है आपके समने चारण सा लेके हुए यहाँ की जगाण यहाँ की काफे डीपली आपको पुछा गया है Question number 32 जिस बहुवरी का पूरवपद उपसर गहो उशे क्या कहते है यहाँ की उसे बोलते है प्राद करण बहुवरी तो यह भी आपके डीपली पुछा गया है Question आपका है 33 भारत मुन के अनुशार कौन से रस की स्थाई भाव को अभेने में दिखाना संभव नहीं 94 जने की सांथ इसको दिखाना संभव नहीं है और यह भी हमने आपको पढ़ाया है जल्द ही पेपर Question number आपका है 34 उपमे पर उपमान का अरोप होने पर कौन सा लंकर होता है Question number 35 वाक में सब्द का परस पर जो संबन्द साम भी रहता है उसे कहते हैं उसे अनुवे कहते है Question number आपका है 36 जहां स्वरूप और क्रम में आरे हैं कि विंजनों की आवरती एक बार हो कौन सा लंकर यानि कि छे का नुपराश लंकर होगा Question number आपका है 37 मुक्का मुक्की यह किस प्रकार का आपका बहुरी समास है Answer number 4 आपका रहे है Question number 38 मेरे हर्दें के हर्स हां अभिमन्यू अब तु है कहां इसमें कौन सा रस है तो वो 4 आपका रहे है Answer number 2 यानि कि कारूण रस है Question number 39 जो रिण ले उसे क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं अध्य मरण आगे बात करेंगे कौन सा सात्विक अनुभाव नहीं है Answer number 2 यानि कि गर्व आगे यहां पर हम बात करेंगे क्रोध किसका यहां पर इस्ताइभा हुआ है यानि कि रौदर का है Question number 42 क्या है विशेशनट के लिंग और वचन किसके अनुसार होते है यानि कि विशेशन की अनुसार होते है और यह हमने आपको बताया भी है Question number 43 यहां पर क्या है यहां पर आपको बताना है क्या है Question कि उसकाल मारे क्रोध के तनुकापने उसका लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ साकर जगा इसमें भाव क्या है यानि कि अनुभाव Question number 44 यहां पर क्या है कि क्रिया अधवा धाद के अंत में प्रत्य प्रियुक्त होकर जो सब्सक्राइब उसे बोलते क्या है तो answer number अपका फर्स्ट इसका रहेगा right answer Question number 45 चौपाई किस प्रकार का छंद है यानि कि मात्रिक शंद है Question number Question number 46 और यहां पर आपको बताना इसमें से कौन सा लंकार है 4 answer यानि कि लाटा नुप्राश लंका यहां पर होगा Question number 47 वे निर्धनों को अन्ने दिया करते है मैं दान मैं धन दान दिया करता हूँ इसमें वाक्यों की भेद बताएं तो answer number अपका है third Question number 48 किसी वस्त की प्राप्ति दरशन आध की उत्रकिष्ट इश्चा को बोलते क्या है तो answer number आपका रहेगा इसका 4 रहेगा right answer Question number 49 यानि कि तुम आओगे और स्याम जाएगा इसमें से किस प्रकार की अव्यका प्रेग हुआ है यानि कि विकल्प बोधक तो यह question भी आपका आसान है आगे बात करेंगे जो नियाई को अच्छी तरह से जानता हो उसे बोलते क्या है उसे बोलते हैं नियाई यह कहते है Question number 51 जिसमें प्रत्रम चार चरण रोला के और से से दो चरण उलाला के हो उसे कहते क्या है उसे बोलते हैं answer number 4 यानि की छपपय कहते है Question number 52 क्याउंसा है कि काउंसा तरह समसब्द नहीं है answer number आपका पहला रहेगा रैटन से इसकर रहेगा Question number 53 है याण सुरशंदी में नहीं है answer number 2 Question number आपका है Question number 54 साधुओं की संगत से बुद्धी सुधरती है संगत से इनमे से कौन सा कारक का यूज हुआ है answer number 3 यान की करण कारक तो सभी कुश्चन आपके टॉप के मोश्ट इंपोर्टन है आपके आने वले एक्जाम्स के लिए Question number 55 रस के कितने अवयो होते हैं यानि कि चार आपके रस के अवयो यहां पर होते है Question number 55 कि चंदर में मात्रा और वाणों की गर्णा को क्या कहते हैं यानि कि इसे संख्या बोलते है Question number 57 दीर के स्वर संदी छाटिये यानि कि गिरीन रपकर है राइट अंसर Question number 58 इस पर से दनते अगोश और महापराण वाण कौन सा है चार अंसर आपके है यानि कि अंसर number 3 यानि कि था आगे यहां पर हम बात करेंगे Question number आपका है अगला कि सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है सारी ही कि नारी है कि नारी ही सारी इसमें कौन सा अलंकार है तो काफी आसान है बहुत बार आप लोगों ने इसको पढ़ा भी होगा इनकी शंदेह अलंकार कुश्चन नमर आपका है 60 भाव भूती ने रस राज की उपादी किस रस को दी है चार अंसर अंसर नमर फूर यान की करूण रस आपका यहां पर रहेगा राइट अंसर यह सभी कुश्चन टाप के मोश्ट इंपोर्टन है आपके आने वले एक यम्स के लिए और आपको यहां पर इनको अच्छे से देखना भी है जैसे कि पेपर में आप अच्छा यहां पर कर से देखना कोश्चन नमबर आपका है जहां उपमे और उपमान तथा उनके साधारण धर्मों से बिम्ब प्रति बिम्ब भाव हो वहां कौन सा अलंकर होता है तो आपना आपका फॉस्ट इसका रहे का राइट आइट आज ऐसर कोश्चन नमबर आपका है सरे कोश्चन नमबर दोस्तों यहां पर आपका है 62 अरथा अलंकार के चर्चा भासा भूसर में किसी ने की है चारा अंसरcidos यानि कि कोशें नमर आपका है 64 पॉबारा होना करते हैं आपका है छूब लाबक होना कोश्चन नमर आपका है 65 यानि गहरा का है परियावची क्या होगा जाने चिछला होगा कोशन नमबर 66 कौन सा इस्त्रीलिंग वाचक सब्द है चार अंसर नमर 4 याने की संतान कोशन नमबर आपका है 67 जहां एक वाकि दूसरे की संभावना पर निर्भर करता है उसे बोलते क्या है उसे दोस्तों बोलते हैं संकेत वाचक वाकिसे कहते हैं Q. 68 रस के शम्बंध में कौन सा आपका असत्य है यानिकी अंसर नम्बर आपका जो फर्स्ट है या आपका रहेगा असत्य बाकि सारी यहाँ पर आपके हैं सत्य Q. 69 निश्य वाचक स्तर्व नाम का बहुशन पर सर्गर साहिद रूप होगा Q. 70 जहां सब्दोगी अवरती हो और प्रतेक बार भिन अर्थ प्रकासित हो वहाँ पर कौन सा लंकर होता है Q. यानिकी यमा कलंकर होता है दोस्तों यह आपके सत्तर Q. जो कि पूछे गए हैं Q. यूपे PCL ARO के एक्जाम में उम्मीद करते हैं कि आपको यह पूरा लेशन पूरा सेशन प्रसंद आया होगा बाइब दोस्तों टेक कियर सी यू तीरह तारिक की सारे कुश्चन यहां पर होगें कम्प्लीट रिजनिंग और हिंग्लिज नहां पर अपका अभी बाकी है इसके अलबाब 15 तारिक के जो कुश्चन पेपर है उसके बारे हम बात करेंगे अगले वीडियो में